आज का टॉपिक है Linear Momentam. Linear Momentam को हम कभी-कभी ओनली Momentam के नाम से भी जानते हैं। Momentam, Momentam कहिए या Linear Momentam कहिए, बात दोनों का सेम है, दोनों एक ही फेनोमेना का नाम है। तो हमारे टॉपिक का सबसे पहला पॉइंट यही है Linear Momentam. Linear Momentam अगर आपसे कोई ऐसे डेफिनेशन पूछ देता है तो आप इजीली कह देते हो कि the product of mass and velocity is called Momentam और Linear Momentam. लेकिन सिर्फ फार्मूला जानना एनफ नहीं होता है। हमें अगर कोई, अ, डेप्थ में समझाना के लिए कह दे कि आप बताइए कि Linear Momentam का एक्चुअल मतलब क्या होता है, तो ये डेफिनेशन यानी ये फार्मूला एनफ नहीं है। तो चलिए मैं आप, मैं आपको कुछ एग्जांपल्स के साथ इसे समझाने की कोशिश करता हूँ। मैं फ़िलहाल दो बॉल लेता हूँ, ठीक है। मेरे पास दो बॉल हैं, दोनों बॉल सेम साइज़ के हैं, दोनों बॉल सेम साइज़ का है, ठीक है। दो बॉल है मेरे पास, दोनों सेम साइज़ का है, यानी हम कह सकते हैं कि दोनों का मास सेम है। मतलब ये अगर मास वन एम वन है, ये तो ये भी एम वन है, दोनों का मास सेम है। इस केस में दोनों का मास सेम है, M one is equal to M one, या इसे दोनों का हम लोग वेरिएबल सेम नहीं ले सकते हैं। चलिए इसको हम लोग एम टू ले लेते हैं, तो M one is equal to यहाँ हम लोगों का एम टू है, यानी दोनों का मास सेम है, राइट। ये एक बॉल है, ये एक बॉल है। अब हम क्या कर रहे हैं कि ये बॉल कुछ वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा है, ये कुछ वेलोसिटी के साथ, ये सपोज करते हैं कि ये वेलोसिटी v के साथ मूव कर रहा है, we one के साथ मूव कर रहा है, और, अ, दूसरा वाला जो हमारा बॉल है ये वेलोसिटी we to के साथ मूव कर रहा है सेम डायरेक्शन में, राइट। तो इस केस में अगर मैं मान लूँ कि मेरा जो वेलोसिटी 1 है वो बड़ा है वेलोसिटी 2 के कंपैरिजन में, ठीक है, वेलोसिटी 1 बड़ा है वेलोसिटी 2 कंपैरिजन में, यानी कि ये बॉल, ये बॉल ज़्यादा स्पीड से भाग रहा है एम टू के कंपैरिजन में, यानी कि इस दूसरे वाले बॉल के कंपैरिजन में, राइट। कह सकता मैं ऐसा, ऐसे ही हो रहा कुछ। अब आप यहाँ खड़े हैं, आप इस जगह पर खड़े हैं, आपको कहा जा रहा है कि आप इन दोनों बॉल को रोकने का कोशिश करो, इनके फो, इनके जो वेलोसिटीज़ हैं उनको रिड्यूस यानी कि ज़ीरो करने का कोशिश करो, यानी कि आम शब्दों में कहा जाए तो इसे आप रोको। तो अगर मैं कहूँ कि दोनों का मास सेम है तो, लेकिन दोनों का वेलोसिटी डिफरेंट डिफरेंट है, सपोज कर लेते हैं कि वेलोसिटी 1 जो है वो तो ज़्यादा है तो इस केस में आप किस बॉल को रोकने में अपना सबसे ज़्यादा एनर्जी लगाओगे, यानी आप सबसे ज़्यादा फोर्स लगाओगे? तो आप कहोगे सर जो वेलोसिटी ज़्यादा है, यानी कि जो बॉल ज़्यादा वेलोसिटी से आ रहा है, हम उस पर ज़्यादा फोर्स लगाएंगे रोकने के लिए, और जिसका वेलोसिटी कम है उसको हम कम फोर्स, यानी कंपेरेटिवली कम, इस बॉल के कंपैरिजन में कम फोर्स लगाएंगे तो ये इजीली रुक जाएगा। ये एग्जाम्पल एक है। चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं, बड़ा अच्छा लगेगा आपको एग्जाम्पल समझिए पहले, बेहतर तरीके से समझ में आएगा। एक बॉल है मेरे पास, ठीक है, एक दूसरा बॉल है। तो पहला बॉल जो है वो छोटा है और दूसरा बॉल, दूसरा पहला बॉल जो है बड़ा है और दूसरा बॉल छोटा है। ये मास एम वन है, ये मास एम टू है, ठीक है। अब ये मास हम मान लेते हैं, पहला केस में मास बड़ा बराबर था, यहाँ पर मास बड़ा है दूसरा वाला पहले कंपैरिजन में। अब ये दोनों बॉल्स जो हैं, ये दोनों ही बॉल्स जो हैं, ये मूव कर रहा है सर्टन वेलोसिटी के साथ। मान लेते हैं ये we one velocity move कर रहा है, ये we to velocity के साथ मूव कर रहा है। और इस केस में मैं मान लेता हूँ कि we one यानी वेलोसिटी पहले वाले का इक्वल टू we to यानी कि वेलोसिटी दूसरे वाले का बराबर है, दोनों ही सेम वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं, यानी कि दोनों का स्पीड कह सकते हैं कुछ देर के लिए स्पीड हम अगर कहेंगे आपको तो ये कह सकते हैं कि सेम है, क्योंकि ये पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रहा है, इसलिए हम वेलोसिटी कह रहे हैं बार बार, ठीक है, क्योंकि वेलोसिटी is vector quantity. तो अब ये दोनों का वेलोसिटी अगर सेम है और आप सेम ही पर खड़े हो, तो आप इन दोनों बॉल में से किसको रोकने में ज़्यादा अपना फोर्स लगाओगे? तो आप कहोगे सर अगर वेलोसिटी दोनों का सेम है, यानी कि दोनों की सेम रफ्तार से आप मेरे तरफ आ रहा है, तो जो बॉल भारी है उस बॉल को रोकने में मुझे ज़्यादा एनर्जी लगाना पड़ेगा बजाय एम टू के। एम टू हल्का है। जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पर आपका कॉर्केट बॉल है और एक प्लास्टिक बॉल है। अगर कॉर्केट बॉल आपकी तरफ आ रहा है और एक प्लास्टिक बॉल आपकी तरफ आता है तो दोनों में से आपको ज़्यादा फोर्स किसको लगाना पड़ेगा रोकने के लिए? तो ऑब्वियस सी बात है जिसका बॉल का भारी है, यानी कॉर्केट बॉल ज़्यादा भारी होता है कंपेरेटिवली प्लास्टिक बॉल के, तो उसे मुझे रोकने में ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा अगर दोनों का वेलोसिटी सेम है। चलिए एक और केस देख लेते हैं फटाफट। क्या केस कह रहा है देखिए इसमें, ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए समझना। यहाँ पर क्या किया गया है कि हम थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा अपना, ये एम वन है, ये एम टू है, बात क्लियर हो गया। अब क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर एम टू जो है, एम वन, एम वन का वैल्यू ज़्यादा है एम टू से, एम वन का वैल्यू ज़्यादा है एम टू से, यानी एम वन बड़ा है एम टू छोटा है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब ये दोनों ही पर्टिकुलर किसी स्पीड से मूव कर रहा होगा, कोई वेलोसिटी से मूव कर रहा होगा, we one we to. तो इस केस में मान लेते हैं कि दूसरा वाला वेलोसिटी ज़्यादा है, पहला वाला वेलोसिटी कम है। I am sorry, माफ़ करिएगा हमको, यहाँ वेलोसिटी लिखना होगा, यानी we one, यानी ये ज़्यादा स्पीड से जा रहा है और ये कम स्पीड से जा रहा है। अब आप यहाँ खड़े हो, अब आप मुझे बता दीजिए कि आपको किसे रोकने में ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। तो आप बोलोगे सर ये तो मुश्किल हो गया। एक केस में कह रहे हैं कि ये बॉल भारी है, ये बॉल हल्का है। दूसरे केस में कह रहे हैं कि हल्का वाला बॉल ज़्यादा स्पीड से आ रहा है और भारी वाला बॉल कम स्पीड से आ रहा है। अब तो ये मुश्किल होगा जज करना कि किस बॉल को रोकने में मुझे ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा। तो इसी चीज़ को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए ही Momentam को इंट्रोड्यूस किया गया है। तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, उसके मास और उसके वेलोसिटी दोनों का ही यहाँ पर काफ़ी अहम योगदान रहेगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पर आप देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि उन दोनों के मास और वेलोसिटीज़ का जो प्रोडक्ट होगा ना, वो हमें बताएगा कि एक्चुअल में झोल कहाँ है। अगर दोनों के मासेस और वेलोसिटीज़ को हम मल्टीप्लाइज कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो मुझे पता चलेगा कि एक्चुअल में खेल कहाँ पर शुरू हुआ है और कैसे ख़त्म होगा। तो इस एग्जाम्पल को मैं न्यूमेरिकली समझता हूँ, न्यूमेरिकली मतलब कि कुछ वैल्यूज़ लेकर के, है ना। तो दो बॉल हमारे पास हैं, पहला बॉल का मास हम लोग मान लेते हैं एम वन, ये है टेन के जी मास है इसका, और दूसरा वाला है एम टू, इसका फाइव के जी मास है। और पहला वाला जो बॉल है वो we one velocity, तो मान लेते हैं कि ये टू मीटर पर सेकंड की स्पीड से जा रहा है, और दूसरा वाला जो है ये we to, ये जा रहा है, ये जा रहा है थ्री मीटर पर सेकंड के स्पीड से। अब आपको रोकना है, आप यहाँ पर खड़े हो। अब आपको हमने कहा कि सरल उपाय क्या है, देख रहे हो यहाँ पर बॉल भारी है, ये बॉल हल्का है, भारी वाला बॉल कम स्पीड से जा रहा है, हल्का वाला बॉल ज़्यादा स्पीड से जा रहा है। तो आप क्या करोगे, सिंपल सा कंसेप्ट है, सिंपल सा कंसेप्ट है, क्या करोगे आप, दोनों के मैस को प्रोडक्ट करोगे, यानी कि M one into V one, mass and velocity, sorry माफ़ करिएगा, M one into V one यानी कि टेन इंटू टू, तो क्या मिलेगा आपको, इसका मेरा ट्वेंटी, न्यूमेरिकल वैल्यू, हम यूनिट नहीं लिख रहे फिलहाल, यूनिट बाद में लिखेंगे हम। और दूसरे वाले में क्या आएगा, M two into V two, यानी कि क्या आ सकता है इसमें, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन। अब आप बोलिए दोनों का प्रोडक्ट में कौन ज़्यादा है, तो आप बोलोगे सर पहला वाला ज़्यादा है। यस, तो पहले वाले को रोकने में आपको ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, यानी कि पहले वाले में ही आपको ज़्यादा फोर्स लगा करके बॉल को रोकना पड़ेगा। तो यही जो मैस एंड वेलोसिटीज़ का प्रोडक्ट है वो हमें यही वैल्यू देता है कि मुझे कितना एफर्ट लगाना पड़ेगा किसी भी बॉडी को मूविंग कंडीशन में अगर है और उस बॉडी का कोई मैस है उसे रोकने के लिए। तो यही कहलाता है, ये जो प्रोडक्ट आ रहा है, this product is known as Linear Momentam और सिंपली Momentam। और इस Momentam या Linear Momentam का सिंबल होता है पी, इसे हम लोग पी से सिंबलाइज करते हैं, राइट, कैपिटल पी के साथ।
उम्मीद करते हैं इस यहाँ तक आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं रही होगी, बेहतर समझ पाए होगे आप, ठीक। और Momentam एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसको याद रखिएगा हमेशा। Momentum is a vector quantity because here is a velocity, velocity is also a vector quantity, so it will make momentum a vector quantity, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी है। और Momentam का एसआई यूनिट क्या होता है, तो Momentam का एसआई यूनिट क्या होता है ये आपको बेहतर अभी खुद ब खुद आप कह दोगे कि इसका एसआई यूनिट क्या होता है। सर मास का एसआई यूनिट क्या होता है जल्दी बताओ, तो सर होता है केजी। वेलोसिटी क्या होता है सर, तो होता है मीटर पर सेकंड। तो आप जल्दी बता दो Momentam का क्या हो गया, KG metre per second. It is the unit, it is the SI unit, it is the SI unit of momentum, KG metre per second. कोई दिक्कत है आपको समझने में यहाँ तक? हम उम्मीद करते हैं कि बहुत बेहतर समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं आ रही होगी, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि बताओ कि what is the C G S unit, C G S मतलब होता है सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, एसआई मतलब होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑफ यूनिट, ठीक है। सीजीएस में क्या होगा इसका एसआई यूनिट, तो सीजीएस, सीजीएस मतलब होता है सेंटीमीटर, सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, ये होता है, इसको हम लोग कहते हैं सीजीएस सिस्टम। बहुत सारे सिस्टम होते हैं अलग-अलग यूनिट्स को रखने के लिए, पहले के ज़माने में इसको इंट्रोड्यूस कराया गया था, बहुत सारे साइंटिस्ट ने इसे इंट्रोड्यूस किया था, लेकिन इसके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे फिलहाल। CGS system, centimetre gram second system, यानी कि मास को हम लोग मापते हैं ग्राम में, लेंथ को मापते हैं सेंटीमीटर में, और टाइम को एज यूजुअल मापा जाता है सेकंड में। तो अगर मुझे पूछा जाए कि सेंटीमीटर सीजीएस में इसका ऐसा यूनिट, सीजीएस में इसका यूनिट क्या होगा, तो मैं कहूँगा मास का होगा ग्राम और इसका हो जाएगा centimetre per second, sorry centimetre per second, gram centimetre per second, ये हो जाएगा उसका सीजीएस में यूनिट उसका, ठीक है। तो ये तो हो गया हम लोग का Momentam वाला का बात खत्म हो गया। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो हम आएंगे चेंज इन Momentam के साथ। चेंज इन Momentam क्या होता है, उसके द्वारा हम लोग कौन-कौन से फार्मूला निकाल सकते हैं, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को समझिए। Good bye.